अस्सलाम वालेकुम my YouTube family and welcome back to my new vlog। उम्मीद है जी सब ठीक ठाक होंगे, मैं भी जो है वो बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का व्लॉग हम लोग स्टार्ट करें शाम से। अभी मैं ऊपर आई थी और मैंने facial kits जो हैं वो कुछ पैक करनी थी, ऑर्डर आए हुए थे आप लोगों के। अगर आप लोग भी facial kit order करना चाहते हैं तो कर लें। अच्छा, बहुत सारे लोग कह रहे थे कि हमें जो है वो facial kit के साथ जो है वो गिफ्ट नहीं मिला, तो मैं अगेन ही ऑफ़र लगाती हूँ कि यूट्यूब से जो पहले टेन कस्टमर्स आके मेरी facial kit order करेंगे उन सबको जो है वो साथ में गिफ्ट में मिलेगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर होगा और स्क्रीन पे भी शो हो रहा होगा। उसके अलावा ये मैंने मास्क और शैम्पू वगैरह मंगवाए थे एक पेज से। आजकल बहुत ज़्यादा मानसून की वजह से ना यार हेयर फॉल हो रहा है, तो उसके लिए मैंने मंगवाए थे। मैं ट्राई करूँगी तो रिव्यू दूँगी इंशाअल्लाह ताला। और जो है फेस मास्क आजकल मैं लगा रही हूँ, मैं टेन डेज़ के लिए लगाऊँगी सन टैन के लिए। अगर अच्छा होगा तो आप लोग भी लगा सकते हैं और facial kit order कर सकते हैं, तो उसके साथ आप लोगों को इंशाअल्लाह ताला मैं एक साथ में प्यारा सा गिफ्ट भी भिजवाऊंगी। लेकिन ये सिर्फ दस कस्टमर्स के लिए जो आके मेरी facial kit मेरे अपने ब्रांड की परचेज़ करेंगे। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में नंबर भी होगा और लिंक भी होगा। इंस्टाग्राम पे भी ऑर्डर कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे भी ऑर्डर कर सकते हैं। उसके अलावा शाम में फिर जो है वो गेस्ट आ गए थे, तो मैं जो है वो साथ में बना रही थी चाय और साथ में मैंने जो है वो पापड़ लेके आई थी, वो फ्राई कर लिए थे। उसके अलावा बिस्किट्स वगैरह थे। तो बस जी यही चल रहा है। और आप लोग बताइएगा कि आजकल आप लोगों के वहाँ बारिशें हो रही हैं, क्या सीन है बारिशों का? यहाँ तो बहुत ज़्यादा बारिशें हो रही हैं। बस अल्लाह ताला अपनी रहमत की बारिश बरसाए और मौसम जो है ना वो काफ़ी हद तक जो है वो ठंडा हो गया। पहले बहुत ज़्यादा गर्मी थी, अब काफ़ी हद तक जो है ना वो मौसम जो है वो बेहतर हो गया है। तो आजकल जो है वो बस यही चल रहा है। बस यहाँ पे मैंने साथ में जो है वो चाय बना ली थी, साथ में जो है वो बिस्किट्स और जो है वो केक वगैरह जो है वो बना लिए थे। तो बस अम्मी लोग बैठ के एंजॉय करेंगे। फिर जी मैंने नमाज़ जो है वो पढ़ी मगरिब की, और ज़ारा जो है ना अम्मी लोगों के रूम में सो गई थी क्योंकि हमारे रूम में सब लोग बैठे हुए थे। तो बस मैं नमाज़ पढ़ के अब मैं बनाऊँगी मैकरोनी। अच्छा, जब से मैं ट्रिप से वापस आई हूँ मैं अपने हाथ की मैकरोनी इतना मिस कर रही हूँ। और जब मैं ट्रिप पे गई थी तो ना मैंने कोई चाउमीन खाया ना मैंने कोई पास्ता खाया, मैं इतना ज़्यादा मिस कर रही थी यार, मैंने पास्ता चाउमीन कुछ भी नहीं खाया। तो यहाँ पे मेरे पास ना कुछ खुली हुई वो पास्ता रखा हुआ था, मैकरोनी भी रखी हुई थी। मैंने कहा चलो इनको बना के ऐसे जो है वो ख़त्म करूँ। थोड़ा सा पास्ता था और थोड़ी सी साथ में मैकरोनीज थी, तो बस मैंने साथ में इनको बॉयल कर लिया। और अब हम लोग कट कर लेंगे वेजिटेबल्स। जो है वो मैकरोनी में सबसे जो मुश्किल काम होता है ना वो कटिंग का ही होता है। तो वेजिटेबल्स में मेरे पास शिमला मिर्च थी और मेरे पास गाजर थी, टमाटर थे, प्याज थे। आज हम लोग मैकरोनी जो है वो थोड़ी डिफरेंट तरीके से बनाएंगे। आप लोगों को अगर मेरे पुराने सब्सक्राइबर्स हैं तो आप लोगों को पता होगा कि मैकरोनी जो है मुझे बहुत ज़्यादा जो है पसंद है। मौसम भी बहुत अच्छा हो रहा था और मेरा दिल भी चाह रहा था, क्योंकि मैं जिस दिन आई थी ना मेरा उस दिन ही बहुत ज़्यादा दिल चाह रहा था, लेकिन मैं बहुत थकी हुई थी, फिर मैंने बनाई नहीं। और मुझे अपने हाथ की मैकरोनी सबसे ज़्यादा अच्छी लगती है। वेजिटेबल्स हमारे यहाँ पे हो गए हैं कट, और चिकन जो है वो मैंने सुबह ही में क्यूब्स में कट करके जो है ना वो रख लिया था बोनलेस, और हाफ़ के जी जो है ना ये चिकन है, ठीक है। अक्सर आप क्वांटिटी पूछते हैं तो ये हाफ़ के जी जो है वो चिकन है। मैं इसमें चिली सॉस ऐड करूँगी, सोया सॉस ऐड करूँगी और मैं इसमें सिरका ऐड करूँगी, ठीक है। ये मैं सॉस अलग से ही जो है वो बना लूँगी। जो है वो इतनी क्वांटिटी जो है वो काफ़ी होगी, आप अपने हिसाब से भी जो है वो कर सकते हैं। मुझे स्पाइसी चाहिए थी इसलिए मैंने स्पाइसी ज़्यादा डाले और थोड़ी सी मैंने इसमें चिली गार्लिक सॉस भी जो है वो ऐड कर दी। ये हमारी सॉस हो गई है रेडी। अब मैं टेन मिनट्स के लिए चिकन में जो है वो गरम मसाला और लाल मिर्च और काली मिर्च इन सबको मसाला लगा के टेन मिनट के लिए चिकन को जो है वो मैरिनेशन के लिए रख दूँगी। टेन मिनट से ज़्यादा जो है वो मैंने मैरिनेशन के लिए नहीं रखना। अगर आपको स्पाइसी मैक्रोनी चाहिए, वाकई मज़े वाली, कानों से धुएँ निकालने वाली, तो आप इस तरह से ये वाली रेसिपी जो है वो ट्राई कर सकते हैं, बहुत ही मज़े की बनेगी। तो आप लोगों को कोल्ड ड्रिंक के साथ इंजॉय करने बड़ा मज़ा आएगा। तो बस मैं यहाँ पे पहले जो है वो प्याज को फ्राई करूँगी, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर दूँगी चिकन, और चिकन को हम लोग पकाएंगे तकरीबन पाँच छः मिनट के लिए, और उसके बाद फिर हम लोग इसमें सब्ज़ियाँ ऐड कर देंगे। तो जो चिकन मैरिनेट था दस मिनट के लिए मैंने मैरिनेट किया था, और यहाँ पे बस अब हम अच्छे से जो है वो चिकन को कुक कर लेंगे। अच्छा, मैं इस चम्मच के साथ बना रही थी तो मुझसे मज़ा ही नहीं आ रहा था, फिर मैंने अपना फेवरेट जो चम्मच है इसके साथ ही मैं सारी कुकिंग करती हूँ, और मुझे जो है ना वो यूज़ टू भी हो गई हूँ। आप जिस चीज़ के यूज़ टू हो जाओ ना फिर आपको उसी के साथ सेटिस्फेक्शन मिल रही होती है। सामने मैं कहती हूँ कितना भी अच्छा चमचा क्यों ना आ जाए ना, आपको मज़ा नहीं आता। तो मेरा तो यही सीन है, अगर आप लोग भी डेली कुकिंग करते हैं तो आपका भी यही होगा। और उसके अलावा फिर मैंने अच्छे से चिकन कुक किया, वेजिटेबल्स ऐड कर दी, फिर उसके बाद जो सॉस मैंने बनाई थी वो ऐड कर दी। उसके अलावा मैंने इसमें लाल मिर्च, काली मिर्च, धनिया पाउडर और नमक जो है वो ऐड कर दिया और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हम इसको पकाएंगे। तकरीबन मैंने आठ मिनट तक जो है वो इसको कुक किया था। अभी इसमें पानी है और जब पानी जो है वो उसका सॉस में थोड़ा कन्वर्ट हो जाए इस तरह से, तो फिर आपने इस पॉइंट पे आके मैक्रोनीज़ इसमें ऐड कर देना। और मैक्रोनी ऐड करने से पहले आप लोग पानी से गुजार लीजिएगा, वो फिर अलग अलग हो जाएंगी, नहीं तो फिर वो साथ चिपकी रहती है ना, तो फिर वो सही से मसाला जो है वो मिक्स नहीं हो पाता। तो वो हम सारी मैक्रोनीज़ जो हैं वो इसमें ऐड कर लेंगे। एंड यहाँ पे हमारी मज़ेदार सी मैक्रोनी पास्ता जो है वो हो गया रेडी। उसके बाद बस मैंने इंजॉय किया और खाना खाया। उसके बाद बारिश इतनी थी कि लाइट चली गई, लाइट ही नहीं आई। फिर तकरीबन लाइट आई है कोई पौने बारह बजे, और वसीम और ज़ारा इस वक्त सो गए, साढ़े बारह और मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ, मुझे नींद भी नहीं आ रही थी और मेरा मोबाइल देखने का भी दिल नहीं था। फिर मुझे याद आया कि मैं जब से ट्रिप से आई हूँ मैंने अपने बैग्स जो हैं वो सेट करके नहीं रखे हुए हैं, बैग वाले ड्रॉ जो है वो सारा ही ख़राब हुआ हुआ है। तो बस मैंने कहा कि चलो वेली बैठने से अच्छा है कुछ ना कुछ काम कर लें। तो बस अब मैं यहाँ पे बैग्स वगैरह सेट करूँगी। अगर आप मेरी बैग कलेक्शन की वीडियो देखना चाहते हैं तो आपने कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना है।
मैं आपके साथ सारे शेयर कर दूँगी। इसमें कुछ जो है मैंने मोस्टली दराज से मंगवाए हुए हैं, कुछ लोकल मार्केट से लिए हुए हैं और कुछ जो है वो इंसिग्निया वगैरह से लिए हुए हैं। तो जो भी जहाँ का होगा, जिनके लिंक्स वगैरह होंगे वो मैं आप लोगों के साथ अटैच कर दूँगी। जो ऑनलाइन परचेज़ के होंगे वो भी शेयर कर दूँगी। तो यहाँ पे जितने भी मेरे आ सकते थे क्लचेस छोटे वाले, वो मैंने सारे इसमें रख दिए और बाकी बड़े वाले बैग्स मेरे आप लोग देखेंगे ऊपर रखे हुए हैं इस साइड पे और कुछ इस साइड पे और एक ये वाइट वाला इस साइड पे। वाइट वाला बहुत शौक से मैंने इंसिग्निया से लिया था, ये वाला मैं सबसे ज़्यादा यूज़ करती हूँ। वाइट वाला बड़े शौक से लिया था लेकिन यूज़ नहीं होता इतना, तो ये कुछ चीज़ें वगैरह निकली थी बैग से। उसके अलावा सुबह मैंने शूट करना है तो ये वाला ड्रेस मैंने जो है वो बाहर निकाला था। तो बस अभी मैं जो है वो सोती हूँ, डेढ़ बज गया था और पौने दो लाइट आई थी, फिर लाइट चली गई थी पौने एक, फिर पौने दो आई तो फिर मैं सो गई है। फिर नेक्स्ट डे हम लोग अभी अभी उठे हैं तकरीबन साढ़े ग्यारह बजे और अभी वसीम भी अभी उठे हैं, तो मैं बस बनाने लगी हूँ नाश्ता, क्योंकि ये व्लॉग जी है संडे का, सैटरडे संडे का दोनों दिन का कंबाइंड व्लॉग है, मिक्स करके मैंने जो है वो व्लॉग बना दिया। तो बस मैं यहाँ वसीम का और ज़ारा का दोनों का नाश्ता बना रही हूँ। जब मेरा उठते ही कुछ खाने का दिल नहीं करता, वसीम का उठते ही होता है कि बस नाश्ता, तो हम दोनों इस चीज़ में बहुत डिफरेंट है। मैं जो है वो लेट खाती हूँ, वसीम जो है वो उठ के फ्रेश वगैरह हो गए, वो कहते हैं कि बस नाश्ता ले आओ फ़ौरन। तो बस यहाँ पे उनके लिए पराठा बन रहा था। पहले मैंने गोल पराठा बनाया तो वो टेढ़ा मेरा हो गया, फिर मैंने उसको जो है वो स्क्वायर फॉर्म में जो है वो बना दिया। और साथ में वसीम के लिए यहाँ पे बन रहा है अंडा। और ज़ारा जो है वो अंडा बिल्कुल शौक से नहीं खाती है। मैं बहुत ट्राई करती हूँ कि ज़ारा खा ले, बट ज़ारा को किसी भी फॉर्म में ना अंडा पसंद है और ना फ्रूट्स पसंद है। रोटी अल्हम्दुलिल्लाह शुक्र है अल्लाह का जो है वो खा लेती है, लेकिन अंडा नहीं खाती है। आप लोगों के बच्चे भी ऐसा ही करते हैं, ज़्यादा खाने में बहुत नखरे करती है। मेरी कोशिश होती है कि बस जो है वो ज़ारा हर चीज़ खाए, लेकिन ज़ारा के बहुत नखरे होते हैं, हर चीज़ जो है वो ज़ारा नहीं जो है वो शौक़ से खाती है। एक रोटी जो है वो शौक़ से शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह खा लेती है। तो बस अभी यहाँ पे नाश्ता हो गया वसीम का रेडी। वसीम को जाके फिर से एक दफ़ा उठाएंगे कि टेबल पे नाश्ता रख दिया है, वसीम नाश्ता कर लें, फिर वो उठेंगे, फिर वो नाश्ता करेंगे। तो यहाँ पे बस जी नाश्ता इनको दे दिया, अब ज़ारा का नाश्ता बन रहा है। और मतलब मेरा टास्क है, कभी इसको नाश्ता कराना भी एक बड़ा टास्क होता है। मोबाइल लगा के दो, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें करके दिखाओ, इसको हंसाओ, इसको इधर उधर बातों में उलझाओ, फिर ये मैडम जाके जी कहीं करती हैं नाश्ता। और बस सारा दिन जो है वो इन्हीं कामों में ज़ारा के पीछे भाग दौड़ में जो है वो गुज़र जाता है। उसके अलावा आपकी ज़िंदगी में क्या चल रहा है बताइएगा। सबकी ज़िंदगी जो है वो जैसे दिख रही होती है ना वैसी होती नहीं है, और डेली रूटीन में बस इसी तरह से जो है ना वो दिख रहा होता है। अच्छा, सोशल मीडिया पे आपको इंसान वही दिखा रहा होता है जितना वो दिखाना चाहता है, और वो वही चीज़ें दिखाना चाहता है जिससे आप लोग देख के जो है वो खुश हों और आप फ्रेश हो जाएं। ठीक है, अगर हम लोग भी यहाँ पे नेगेटिव बातें और अपने दुख सुनाने बैठ जाएंगे तो I don't think कि आप लोगों को भी व्लॉग देखने में मज़ा आएगा। आप और ज़्यादा नेगेटिव सोचोगे और ज़्यादा जो है वो परेशान हो जाओगे, तो इसलिए मैं जो है वो अवॉइड करती हूँ। उसके बाद मैंने देखे डेढ़ बजे के करीब मैंने रात वाली मैकरोनी खाई, अपने शूट के लिए ड्रेसेस वगैरह निकाले, उसके अलावा ज्वेलरी वगैरह मैच की, नमाज़ पढ़ी और अब मैं आ गई हूँ अपना काम करने, घर भी मैनेज करना, यूट्यूब भी मैनेज करना। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि आपके इन बालों को क्या हुआ। इसके पीछे एक लंबी स्टोरी है कि मेरे साथ क्या हादसा हुआ था और ये मेरे बालों को क्या हुआ। अगर आप लोग जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा। और दिल बहुत बड़ा रखिएगा, स्टोरी बहुत जो है वो बड़ी भी है और थोड़ी सी दर्दनाक भी है, तो सुनने की हिम्मत होगी तो किसी ना किसी ब्लॉग में मैं बता दूंगी कि हुआ क्या था। और इसी के साथ मेरा शूट डन होता है और दो दिन का कंबाइंड ब्लॉग था। I hope आपको पसंद आया होगा। लाइट भी चलेगी एंड अल्लाह हाफ़िज़।